Welcome to INEXT exam. आज है 13 अक्टूबर 2022 और 13 अक्टूबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व गठिया दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 12 अक्टूबर को विश्व गठिया दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। लोगों में हड्डियों से जुड़ी इस गंभीर बीमारी के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल 12 अक्टूबर को ये विश्व गठिया दिवस मनाया जाता है। अच्छा, मैंने आपको कई दिन से बताया है, 1 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस, राष्ट्रीय स्वैच्छिक रक्तदान दिवस, विश्व शाकाहारी दिवस और अंतर्राष्ट्रीय कॉफी दिवस मनाया गया। 2 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस और स्वच्छ भारत दिवस मनाया गया। 3 अक्टूबर को विश्व पर्यावास दिवस मनाया गया। 4 अक्टूबर को विश्व पशु दिवस मनाया गया। 5 अक्टूबर को विश्व शिक्षक दिवस मनाया गया। 7 अक्टूबर को विश्व कपास दिवस और विश्व मुस्कान दिवस मनाया गया। 8 अक्टूबर को विश्व प्रवासी पक्षी दिवस और भारतीय वायुसेना दिवस मनाया गया। 9 अक्टूबर को विश्व डाक दिवस मनाया गया। 10 अक्टूबर को विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस और 11 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया गया। तो अक्टूबर में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे बनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जस्टिस पंकज मित्तल किस राज्य के हाई कोर्ट के 40 में मुख्य न्यायाधीश बने हैं? तो जस्टिस पंकज मित्तल ये अभी राजस्थान हाई कोर्ट के 40वें मुख्य न्यायाधीश बने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। पहले इमेज में देखिए, ये हैं जस्टिस पंकज मित्तल। अब ये राजस्थान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस बने हैं। तो ये है मैप में राजस्थान। राजस्थान की कैपिटल क्या है? जयपुर। राजस्थान के चीफ मिनिस्टर कौन है? अशोक गहलोत। और राजस्थान के गवर्नर कौन है? कलराज मिश्र। अच्छा, अभी अडानी ग्रीन्स ने दुनिया का सबसे बड़ा पवन सौर ऊर्जा संयंत्र राजस्थान में शुरू किया है। राजस्थान में 512 नई इंदिरा रसोइयों का शुभारंभ किया गया।
राजस्थान सरकार ने मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना शुरू की है। राजस्थान सरकार स्नातकों के लिए टैक सेंटर का उद्घाटन करेगी और संतोष कुमार सिंह को राजस्थान तकनीकी विश्वविद्यालय का कुलपति नियुक्त किया गया। अच्छा, राजस्थान में कौन कौन से नेशनल पार्क हैं? सरिस्का, रणथंभौर और केवलादेव घाना पक्षी विहार है। सरिस्का नेशनल पार्क है, रणथंभौर नेशनल पार्क है और केवलादेव घाना पक्षी विहार है। अच्छा, मुकुंदरा हिल टाइगर रिजर्व भी राजस्थान में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वाडा एथलीट जैविक पासपोर्ट संगोष्ठी का शुभारंभ कहाँ हुआ है? तो अभी नई दिल्ली में वाडा एथलीट जैविक पासपोर्ट संगोष्ठी का शुभारंभ हुआ। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। इस संगोष्ठी का शुभारंभ हमारे प्रेजेंट टाइम के केंद्रीय युवा मामलों के और खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने किया है। अच्छा, वाडा यानी कि वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी, इसकी स्थापना कब हुई थी? 10 नवंबर 1999 को। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मॉन्ट्रियल में। और मॉन्ट्रियल कहाँ पे है? कनाडा में। अच्छा, इसके प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? Craig Reed. कौन है? Craig Reed. Next question है, हाल ही में कहाँ फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप शुरू हुआ है? तो फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप ये अभी उड़ीसा के भुवनेश्वर में कलिंगा स्टेडियम में शुरू हुआ। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। भुवनेश्वर में है कलिंगा स्टेडियम, यहीं पे फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप शुरू हुआ। अब उड़ीसा, तो ये है मैप में उड़ीसा। उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर कौन है? नवीन पटनायक। और उड़ीसा के गवर्नर कौन है? गणेशी लाल। अच्छा, उड़ीसा में है व्हीलर द्वीप और व्हीलर द्वीप का नाम बदल के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप रखा गया है। उड़ीसा दिवस या उत्कल दिवस कब मनाया जाता है? 1 अप्रैल को। भारत के दूसरे राष्ट्रीय मॉडल वैदिक स्कूल का उद्घाटन उड़ीसा के पुरी में हुआ है। उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने चौतरफा रणनीति की घोषणा की है। उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने जनजातियों पर विश्व कोष जारी किया है। समुद्र तट की सुरक्षा के लिए उड़ीसा सरकार ने एनआईओटी के साथ समझौता किया। उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने लॉकडाउन लिरिक्स नामक पुस्तक का विमोचन किया है। अच्छा, उड़ीसा में सुनाबेड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोठागढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नलवन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बाईसीपल्ली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, देवरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, गहिर मठ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। और उड़ीसा में चिल्का लेक है, ये भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की लेक है। अच्छा, उड़ीसा में यूनेस्को ने दो गांव को सुनामी रेडी डिक्लेयर किया था। वो दो गांव कौन से हैं? न्योलिया शाही और बैंकट रायपुर। कौन से? न्योलिया शाही और बैंकट रायपुर। अच्छा, उड़ीसा में रसीकुलिया बीच है और गोल्डन बीच है। उड़ीसा में लिंगराज टेंपल है, कोणार्क टेंपल है, जगन्नाथ टेंपल है। ये उड़ीसा के इंपोर्टेंट टेंपल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अगले चीफ जस्टिस के रूप में कैसे नामित किया गया? तो भारत के अगले यानी कि पचासवें चीफ जस्टिस के रूप में जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ को नामित किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है, जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़। ये 9 नवंबर 2022 को भारत के पचासवें चीफ जस्टिस के रूप में शपथ लेंगे। ये हैं justice D Y Chandrachud. Next question है, हाल ही में किसने सेबी के पूर्णकालिक सदस्य के रूप में कार्यभार संभाला है? तो अभी सेबी के पूर्णकालिक सदस्य के रूप में ए एन गोपाल कृष्णन ने कार्यभार संभाला। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये हैं ए एन गोपाल कृष्णन और इन्होंने ही अभी सेबी के पूर्णकालिक सदस्य के रूप में कार्यभार संभाला। सेबी यानी कि security and exchange board of India, इसकी स्थापना कब हुई? 1992 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे चेयरपर्सन कौन है? माधवी पुरी बुच। कौन है? माधवी पुरी बुच। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने हिमाचल प्रदेश में वाटर स्पोर्ट्स सेंटर का उद्घाटन किया है? तो अभी हिमाचल प्रदेश में केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने वाटर स्पोर्ट्स सेंटर का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। अब उद्घाटन हिमाचल प्रदेश में हुआ है तो ये है मैप में हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है? शिमला। हिमाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? जयराम ठाकुर। और हिमाचल प्रदेश के गवर्नर कौन है? राजेंद्र अरलेकर। अभी हिमाचल प्रदेश सरकार ने हिमकैड नाम की एक नई योजना शुरू की। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री ने पुलिस की सहायता के लिए सत्यनिष्ठा ऐप लॉन्च किया है। राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के पर्यटन मंत्रियों का राष्ट्रीय सम्मेलन अभी हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में आयोजित किया गया। हिमाचल प्रदेश में धर्म स्वतंत्रता संशोधन विधेयक पारित हुआ है। हिमाचल प्रदेश में ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क है, पिन वैली नेशनल पार्क है, थिर गंगा नेशनल पार्क है। ये हिमाचल प्रदेश के इंपोर्टेंट नेशनल पार्क हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने पहली बार मानसिक स्वास्थ्य और सामाजिक देखभाल नीति की घोषणा की? तो अभी मेघालय ने पहली बार मानसिक स्वास्थ्य और सामाजिक देखभाल नीति की घोषणा की। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। इस नीति का उद्देश्य संपूर्ण मानसिक स्वास्थ्य और कल्याण को बढ़ावा देना है। अब मेघालय, तो ये है मैप में मेघालय। मेघालय की कैपिटल क्या है? शिलोंग। मेघालय के चीफ मिनिस्टर कौन है? कॉनराड संगमा। और अभी मेघालय के गवर्नर का एडिशनल चार्ज अरुणाचल प्रदेश के गवर्नर ब्रिगेडियर बी डी मिश्रा को दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 2022 जापान ओपन पुरुष एकल खिताब किसने जीता है? तो 2022 जापान ओपन पुरुष एकल खिताब अमेरिका के टेनिस प्लेयर टेलर फ्रिट्ज ने जीता। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये हैं American tennis player Taylor Fritz और इन्होंने ही 2022 जापान ओपन पुरुष एकल खिताब जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने भूमि रिकॉर्ड्स को डिजिटाइज करने के लिए 40 करोड़ रुपए के अनुबंध पर हस्ताक्षर किए हैं? तो अभी आंध्र प्रदेश सरकार ने भूमि रिकॉर्ड को डिजिटाइज करने के लिए 40 करोड़ रुपए के अनुबंध पर हस्ताक्षर किए। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। जेनेसिस इंटरनेशनल लिमिटेड के साथ आंध्र प्रदेश सरकार ने 40 करोड़ रुपए के अनुबंध के साथ हस्ताक्षर किए हैं। अब आंध्र प्रदेश, तो ये है मैप में आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की कैपिटल क्या है? अमरावती। आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? जगन मोहन रेड्डी। और आंध्र प्रदेश के गवर्नर कौन है? विश्वभूषण हरिचंद्रन। अच्छा, ध्यान रखना, भाषा के आधार पर गठित होने वाला भारत का पहला राज्य है आंध्र प्रदेश। औद्योगिक निवेश आकर्षित करने के मामले में अभी आंध्र प्रदेश टॉप पर रहा। आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा में महात्मा गांधी की 23 फीट ऊंची भित्ति प्रतिमा का अनावरण विश्वभूषण हरिचंद्रन ने किया और आंध्र प्रदेश सरकार ने एनआईएसजी के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। अच्छा, आंध्र प्रदेश जब भी आप सुनते हैं तो एक क्वेश्चन माइंड में आना चाहिए, इंडिया में फलों का सबसे बड़ा उत्पादक है आंध्र प्रदेश, सब्जियों का सबसे बड़ा उत्पादक है उत्तर प्रदेश और चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक है महाराष्ट्र। ये आपको याद रखना है। अच्छा, मछलियों का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? तमिलनाडु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में समुद्री विवाद पर इजरायल और किस देश ने ऐतिहासिक फैसला किया है? तो भूमध्य सागरी जल पर लंबे समय से चले आ रहे समुद्री विवाद पर इजरायल और लेबनान ने ऐतिहासिक फैसला किया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। इस समुद्री विवाद को निपटाने के लिए इजरायल और लेबनान ने ऐतिहासिक समझौता किया। अच्छा, लेबनान, तो ये है मैप में लेबनान। लेबनान की कैपिटल क्या है? बेरूत। लेबनान की करेंसी क्या है? लेबनानी पाउंड। और लेबनान की प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? मिकेल ऑन। कौन है? Michel Aoun. Next question है, हाल ही में गृह मंत्री अमित शाह ने किस राज्य में लोकनायक जयप्रकाश नारायण की प्रतिमा का अनावरण किया? हमारे गृह मंत्री है अमित शाह, इन्होंने बिहार के सारण जिले में लोकनायक जयप्रकाश नारायण की प्रतिमा का अनावरण किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है।
लोक नायक जयप्रकाश नारायण की चौदह फीट ऊँची प्रतिमा का अनावरण सारण ज़िले में किया गया है। अच्छा बिहार तो ये है मैप में बिहार। बिहार की कैपिटल क्या है? पटना। बिहार के चीफ मिनिस्टर कौन है? नीतीश कुमार। और बिहार के गवर्नर कौन है? फागू चौहान। अच्छा अभी बिहार सरकार ने स्कूलों में अनिवार्य खेल पीरियड और नो बैक डे शुरू करने का फैसला किया। बिहार के खगोलीय वेधशाला को यूनेस्को की महत्वपूर्ण संकटग्रस्त विरासत वेधशालाओं में शामिल किया गया। फ्लिपकार्ट ने अभी बिहार राज्य कौशल विकास मिशन के साथ समझौता किया है। अच्छा बिहार में वाल्मीकि नेशनल पार्क है, ये याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय निवेशकों की मदद के लिए कहाँ फास्ट ट्रैक तंत्र स्थापित किया जाएगा? तो भारतीय निवेशकों की मदद के लिए अभी यूएई में एक फास्ट ट्रैक तंत्र स्थापित किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। यूएई यूएई की कैपिटल क्या है? अबू धाबी। यूएई की करेंसी क्या है? यूएई दिरहम। और यूएई के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? मोहम्मद बिन जायद अल नाहयान। कौन है? मोहम्मद बिन जायद अल नाहयान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में श्री महाकाल लोक परिसर का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो मध्य प्रदेश के उज्जैन में श्री महाकाल लोक परिसर का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया। तो इस क्वेश्चन का डे ऑप्शन सही है। ये श्री महाकाल लोक परिसर की परियोजना साढ़े आठ सौ करोड़ रुपए की परियोजना है और इसके पहले चरण का उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी ने किया है। अब मध्य प्रदेश, तो ये है मैप में मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश की कैपिटल क्या है? भोपाल। मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? शिवराज सिंह चौहान। और मध्य प्रदेश के गवर्नर कौन है? मंगू भाई सी पटेल। अच्छा, अभी स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 में देश का सबसे स्वच्छ राज्य मध्य प्रदेश घोषित किया गया। अडानी ग्रीन ने मध्य प्रदेश में 325 मेगावाट की पवन ऊर्जा परियोजना शुरू की है। मध्य प्रदेश सरकार का मंडला पहला आदिवासी कार्यात्मक रूप से साक्षर जिला बना। मुख्यमंत्री बाल आशीर्वाद योजना ये मध्य प्रदेश सरकार ने शुरू की और विश्व का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र मध्य प्रदेश में बनाया जाएगा। मध्य प्रदेश में कान्हा, बांधवगढ़, माधव, संजय, पन्ना और सतपुड़ा नेशनल पार्क हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय खिलाड़ी ने सीएसके अकादमी का उद्घाटन किया है? तो अभी पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी ने तमिलनाडु के होसुर में सीएसके अकादमी का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में किस राज्य का मोंडेरा भारत का पहला 24 बाई सेवन सौर ऊर्जा संचालित गाँव घोषित हुआ है? तो गुजरात का मोंडेरा भारत का 24 बाई सेवन सौर ऊर्जा संचालित गाँव घोषित हुआ। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में भी लिखा, मैं आपको एक बार फिर बोलूँगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, अक्टूबर 2023 में सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन कहाँ किया जाएगा? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आपसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.